जहे हैं जपान में G7 सिखर सम्मेलन होने के बाद अब G20 सिखर सम्मेलन भारक के कस्मीर में होने वाला है तो इस G20 सिखर सम्मेलन को रोगने के लिए पाकिस्तान ने ADC लेकर चोटी तक जोर लगा गिया है लेकिन उसकी इतनी अवकात नहीं है कि वह इस सिखर सम्मेलन को कोई नहीं मनता है वहीं जो उसके इत्व खास देसे सिर्फ वहीं मानते हैं मुझे तो नहीं लगता है कोई मानेगा भी यह चाहिए जितना भॉकले लेकिन इनका भॉकला गरते ही है फिलाहाल कोई भी देस इनकी बात को नहीं मानेगा जो पाकिस्तान कसमीर को अपना समझ रह गई है तो कस्मीर में हो रहे हैं सिखरसा मेलन में कुछ देश नहीं आने वाले हैं जिन में से चाइना एक है क्योंकि वो उसका खास एकरीमी है ऐसा लगता है कि चाइना नहीं आएगा यह जी ट्वेंटी सिखरसा मेलन है इसमें दो तीन देश हिस्सा नहीं ले रहे हैं कि एक से nei आरहा हैं वहाँ पर सबस्दान का सबस्कारा होग चारत लोग उसके बारें जानें की ए झानेंगे लोग तो olabilir करने कंसरों तो तो ये पाकस्तान पेड़े चाहता है कि इसको लिए इसको लेए लेकिन वहिया तुम्हारी ये नाकाम हरकत रहेगी हमेसा इसमें कभी success नहीं होगे पाकिस्तान इतना negative attitude वाला बन गया है कि जितना वह बन सकता था वह उतना negative attitude वाला बन गया है इस वक्त उसकी ऐसी हालत हो गए ना कि जैसी एक पडोसी कि रहती है जैसे कि एक पडोसी अगर स वह सफल हो गया उसके पास बहुत अच्छी कारे हैं बगला है गारी भोड़ा हर एक चीज है उसके पास दान दौला समरत है और वहीं दूसरा जिसके पास कुछ नहीं है वह दूसरे के आसरे पर जीवित है जो unsuccessful है वह successful वाले को देखकर उसके अंदर जलन की भावना हो जात कैसे हुए मुझे सिमा इनको बताओ यार कोई इंडिया दिन्दार्थ मेहनत करता है यहां के जो बीर जवान है वह हम ऐसा मेहनत करते हैं हार तो कोई आप मैनत करते हैं और तुम दूसरे के आसरे पर पढ़ने वाले हो सोचने हो कि हम भी बढ़ जाए कि कैसे बढ़ जाओ खुद को इस लाइक बनाओ कि तुम भी आगे बढ़ सुको ना पाकिस्तान सभी देशों से खूब कहा है कि आप इंडिया मत जाएए कस्मीर में जो सिकर सम्वेलन हो रहा है उसमें मत हिस्सा लीजे लेकिन उसका किसी देशों पर कोई भी एफेक्ट नहीं पड़ा है सारे देश आ रहा है और इस जी सिकर सम्वेलन को साफल बनाएंगे इन सब चीजों को देकर अब तो तुम्हें समझ आना चाहिए कि हमारी अवगात क्या है पहले तो खुद को सुधारो जो दूसरे के आस्तरे पर जीवित रह रहे हो खुद निर्भर बनो सिछित बनो मेहनत करो अपने आपको उस लेबल पे लेकर आओ कि तुम्हें कोई सहारा दे सके अब तुम उसे की बुराई कर रहे हैं तुम्हें कौन सहारा देगा तो ऐसा ना करो तुम भी मेहनत करो तुम भी सिछित बनो तुम भी चीजों को जानो तुम एक दिन इस समित का हिस्सा बन सकते हो मेहनत करो फुद के अंदर उतना जजबा लेकर आओ कि हम किसी दूसरे देश में जो सम्मेलन हो रहा उसमें भाग ले सके इतनी अवकात अपनी तो बना ही सकते हो कम से कम जी 20 सिखर सम्मेलन कसमीर में तो हो गए ही रहेगा इसी भी परिंदे की इतनी अवकात नहीं है कि वह पर जमा सके वहां पर हमारे बीर जमानों का पहरा है वहां पर भारतमा के बीर सपूतों का पहरा है तो अगर परिंदा भी पर मारेगा तो उसको मिट्टी में मिला दिया जाएगा वहां पर हमारी सारी सेना ये पैराद को हमेसा किसी भी आपरेशन को अंजाम देने में सच् किसी की तरकी को देखकर जलता है तो सबसे पहले तूसे जलना बन करो तुम भी इस लायक बनो तुम भी मेहनत करो तुम भी आगे बढ़ने की कोशिस करो कम से कम आगे बन जाओगे आगे बढ़ना स्टार्ट तो करो तुमसे तुम्हें धक्का देने के लिए कोई न कोई आ ज भगवान से यही प्राधना करेंगे कि आप भी सफर बने, आप भी एक दिन इस सम्मेलन का हिस्सा बने और यह सारी नीची हरकते करना बंद करो, आप पाकिस्तान एक इस प्रकार से एड़ी से चोटी तक का जोल लगाने की बावदूर्द भी कस्मियर में होने वाले इस जी और इंटी सी खस्दा मेलन को नहीं रुख पाएगा, तो समझ पाएगा, इसी के साथ मिलते हैं ने श्ट